अम्रोहा नगर में प्रतिबंदित प्लास्टिक पॉलितिन धर्मा कोल आदी की धरपकड के लिए नगरपालिका द्वारा अभियान चलाया जा रहा है इसी के मद्दे नजर नगरपालिका ने अपने मुखबीर अलर्ट किये गए हैं जिन से उनको सूशना मिलती रहती है आज भी मुखबीर से मिली सूशना के अधार पर अम्रोहा नगर के मुहला कोट में स्थित्विया पारी सत्य प्रकाश के गोदाम पर नगरपालिका की टीम ने पुलिस और प्रशासन की मौझूदगी में चापा मारा जहां नगरपालिका के टीम को बड़ी मात्रा में प्रतिबंदित पॉलितीन थर्माकोल के गिलास आधी बरामद हुए जिसके बाद उनको अब अनुमान लगाया गया था कि वह दस कुंतल से अधिक से इतनी बड़ी मात्रा में प्रतिबंदित पॉलितीन आधी का जकीरा बरामद होने के बाद नगरपाली का प्रशासन ने गोदाम से सारा माल भरवा कर नगरपाली का मंगवा लिया और वहां पर आरोपी के खिलाब वेधानिक कारवाई शुरू कर दी है पूरा मामला है कि प्रतिबंदी प्लास्टिक थर्माकॉल और डिस्पोजल का एक दिखा गया कि सहर में कहीं दुकानों पर भेजा जा रहा था चुकि एसडियम साब के नित्रुत में और नगरपाली का कि हमारी टी प्रतिबंदी सारे सब रखे गया है तो वहां भारी मातरा में लग लग दस कुंटल के आसपास पास प्रतिबंदी प्लास्टिक थर्माकॉल और डिस्पोजल ग्लास रप्त हुई क्या करवाई प्रतिबंदी प्लास्टिक अधनियम की धारा के तौछ जो करवाई लिखा गया है कि उसके तौछ जो जुर्माने किरासी यह जुर्माने और सीजर किरासी लिजा रही है तरह दस कॉंटल के आसपास है तर प्रद गोदाम ने ग्रव कर्क किया गया परदवद प्रद प्लास्टी का एक बंड रद किया गया था थोख बीकरता है जो कहीं सत्य प्रकाष एसे ही लेटेस्ट खबरे पानी के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बेल आइकन को दबाएं